आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question से 16.8 gram of sodium hydrogen carbonate जो है उसको हमने ऐड किया to 12 gram of acetic acid, right. So residue left weighed 20 gram, जो रिएक्शन के बाद रेसिड्यू आपका लेफ्ट हुआ सो वो वे कर रहा है 20 ग्राम। सो आपसे पूछा गया कि कितना CO2 जो है वो आपका एस्केप हुआ है in this particular reaction, right. So देखो इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले तो आपको रिएक्शन लिखनी होगी। सो आपका sodium hydrogen carbonate जो है वो रिएक्ट कर रहा है किसके साथ, acetic एसिड के साथ, right. So sodium hydrogen carbonate जो होता है बेसिकली वो आपका क्या होता है, NaHCO3, right. So this is your sodium hydrogen carbonate, right. So ये होता है आपके पास sodium hydrogen carbonate. ये आपका रिएक्ट कर रहा है किसके साथ, acetic acid. Acetic acid is basically CH3COH, right. So this is your acetic acid. Because देखो इन क्वेश्चंस को करने के लिए आपको सबसे पहले इक्वेशंस तो लिखनी पड़ेगी, राइट। सो ये इक्वेशन हमारे पास टेक प्लेस करेगी। अब इसमें आपका रेसिड्यू जो है वो आपका प्रोड्यूस हो रहा है। सो रेसिड्यू जो बेसिकली होता है ये आपका क्या C H three C double bond O, O negative, N A positive, right. So ये आपका बेसिकली रेसिड्यू है जिसकी ये बात कर रहे हैं, राइट। प्लस आपके पास क्या होता है यहाँ पर CO2 गैस का एवोल्यूशन हो रहा है, राइट। प्लस देखो आपके पास क्या होता है वाटर भी वैसे आपके पास प्रोड्यूस होता है, क्लियर। बट देखो अब अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पर, सो आपको इस CO2 गैस का बारे में बताना है कि कितना CO2 गैस यहाँ पर, कितना मास CO2 गैस का रिलीज होगा, राइट। सो हम क्या कर रहे हैं कि हमने sodium hydrogen carbonate कितना लिया आपका sixty, 16.8 ग्राम, CH3COH आपने कितना लिया 12 ग्राम, राइट। और रेसिड्यू आपका कितना प्रोड्यूस हो रहा है 20 ग्राम, राइट। CO2 का हम लेट कर लेते हैं कि ये आपका क्या एक्स ग्राम प्रोड्यूस हुआ है, राइट। अब देखो यहाँ पर ना हमारे पास क्या होता है, एक लॉ होता है that says law of conservation of mass. हमारे पास क्या होता है, एक लॉ होता है that is your law of conservation of mass. And according to this law of conservation of mass हमारे पास जितना मास होता है, मास होता है मास ऑफ द रिएक्टेंट्स, जितना मास होता है हमारे पास रिएक्टेंट साइड पर वो आपका इक्वल होता है to the mass on the product side, right. So mass of products, right. So ये बात आपको पता होनी चाहिए। सो यहाँ से आप बोलोगे कि 16 ग्राम मास ऑफ NHCO3 वो कितना है आपके पास 16 ग्राम, प्लस आपको करना पड़ेगा acetic एसिड का mass that is 12 gram which will be equals to product side पर रेसिड्यू का मास हो गया आपके पास 20 ग्राम और प्लस आपके CO2 गैस का मास हो गया आपके पास कितना एक्स ग्राम, राइट। सो यहाँ पर आप देखोगे सॉरी 16.8 है आपका ये, 16.8 है आपका ये, क्लियर। सो अब हमें x की वैल्यू यहाँ पर निकालनी होगी, राइट। सो ये आप कैसे निकाल सकते हो, देखो अगर मैं यहाँ पर सॉल्व करती हूँ 16.8 है और आपके पास क्या है 12, राइट। सो ये हो जाएगा आपके पास सिक्स और टू एट, ट्वेंटी एट पॉइंट एट, ये हो गया आपके पास 28.8 ग्राम माइनस आपको क्या करना है 20 gram which will be equal to your x. So यहाँ पर मुझे माइनस करना होगा अब आपका 20, राइट। सो ये हो जाएगा आपके पास 8.8 ग्राम, राइट। सो यहाँ से आपके पास x की वैल्यू जो होगी वो निकल कर आ रही है 8.8 ग्राम। कहने का मतलब है इतना CO2 का गैस का क्या होगा आपके पास इवोल्यूशन होगा यहाँ पर। So this makes your answer done, I hope. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।